वेदांता पर कर्ज के भारी बोझ का असर उसकी इंडियन कंपनियों पर भी पड़ रहा है। समझिए यह पूरा मामला। वेदांता कर्ज चुकाने के लिए नए कर्ज लेने की भी कोशिश कर रही है। इसके लिए कई कंपनियों से उसकी बातचीत चल रही है। हालांकि इसे कर्ज चुकाने का सही रास्ता नहीं कहा जाएगा। कर्ज चुकाने के लिए नया कर्ज लेने से कंपनी पर इंटरेस्ट का बोझ बना रहेगा, साथ ही उसे फाइनेंसिंग कॉस्ट भी उठाना होगा। वेदांता रिसोर्सेस मुश्किल में है। कंपनी को पाँच दशमलव नौ अरब डॉलर का कर्ज चुकाना है। इसमें से करीब पचास फीसदी कर्ज अगले कुछ महीनों में ही कंपनी को चुकाने होंगे। कंपनी अब तक इस कर्ज के इंटरेस्ट का पेमेंट इंडिया में अपनी कंपनियों से मिलने वाले डिविडेंड्स से करती आ रही है। उसे सबसे ज्यादा डिविडेंड हिंदुस्तान जिंक और वेदांता एलटीडी से मिलता है। कंपनी करीब तीन दशमलव एक अरब डॉलर के बॉन्ड्स के पेमेंट की कोशिश कर रही है, जो अगले कुछ महीने में मैच्योर होने जा रहे हैं। कर्ज चुकाने के लिए नया कर्ज सही रास्ता नहीं। वेदांता कर्ज चुकाने के लिए नए कर्ज लेने की भी कोशिश कर रही है। इसके लिए कई कंपनियों से उसकी बातचीत चल रही है। हालांकि इसे कर्ज चुकाने का सही रास्ता नहीं कहा जाएगा। कर्ज चुकाने के लिए नया कर्ज लेने से कंपनी पर इंटरेस्ट का बोझ बना रहेगा, साथ ही उसे फाइनेंसिंग कॉस्ट भी उठाना होगा। हालांकि इससे कंपनी के सामने अभी जो दिक्कत है वह खत्म हो जाएगी। क्रेडिट रेटिंग में आ सकती है और गिरावट, लेकिन नया कर्ज ज्यादा इंटरेस्ट रेट पर मिलने के आसार हैं। इससे कंपनी पर लायबिलिटी बढ़ेगी। इसका असर वेदांता समूह की कंपनियों पर भी पड़ेगा। वेदांता ग्रुप ने वेदांता में अपनी कुछ हिस्सेदारी बेचकर कर्ज के बोझ को घटाने की कोशिश की है। इससे वेदांता रिसोर्सेज के बुक्स पर कर्ज का बोझ करीब एक तिहाई घटा है। यह नौ अरब डॉलर से घटकर छह अरब डॉलर पर आ गया है। लेकिन नया कर्ज लेने की वजह से वेदांता की रेटिंग में कमी देखने को मिली है। एसपी ग्लोबल ने हाल में वेदांता की क्रेडिट रेटिंग आउटलुक को डाउनग्रेड किया है। उसने इसे स्टेबल से निगेटिव कर दिया है। इंडियन इकाइयों पर बढ़ेगा दबाव। वेदांता की बैलेंस शीट पर दबाव बढ़ने पर इसकी क्रेडिट रेटिंग में और कमी देखने को मिल सकती है। इससे इस समूह के लिए कर्ज लेना महंगा हो जाएगा। कर्ज चुकाने के लिए नए कर्ज लेने से एक तरफ कंपनी की बैलेंस शीट पर दबाव बढ़ेगा तो दूसरी तरफ इस समूह की इंडियन इकाइयों पर भी प्रेशर बढ़ जाएगा। अब तक हिंदुस्तान जिंक और वेदांता लिमिटेड वेदांता रिसोर्सेज को काफी ज्यादा डिविडेंड देती आ रही हैं। इससे वेदांता रिसोर्सेज को कर्ज का इंटरेस्ट चुकाने में मदद मिली है।
फाइनेंशियल ईयर 2022 से 23 में यह अमाउंट करीब 2.5 अरब डॉलर था। डिविडेंड में पिछले कुछ सालों में उछाल। वेदांता का प्रति शेयर डिविडेंड पिछले कुछ सालों में काफी बढ़ा है। एफ वाई इक्कीस में यह नौ दशमलव पाँच रुपये था, जो एफ वाई तेईस में बढ़कर एक सौ एक दशमलव पाँच रुपये हो गया। इस बीच कंपनी का शेयर प्राइस दो सौ पचास रुपये के करीब बना रहा है। इससे डिविडेंड यील्ड काफी बढ़ गई है। अभी इसकी डिविडेंड यील्ड करीब चालीस फीसदी है, जो संभवत इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा है। अगर हम प्रॉफिट के उस हिस्से को देखें जिसे कंपनी ने डिविडेंड देने के लिए इस्तेमाल किया है, तो एफ वाई इक्कीस में चौंतीस फीसदी से बढ़कर एफ वाई तेईस में एक सौ सैंतीस फीसदी हो गया है। कर्ज का बोझ घटने के बाद ही लौटेंगे अच्छे दिन। वेदांता ग्रुप ने कर्ज चुकाने के दबाव के बीच अपने बिजनेसेज को डीमर्ज करने का ऐलान किया है। लेकिन जब तक ग्रुप की पेरेंट कंपनी वेदांता रिसोर्सेज अपने कर्ज को घटाने की कोशिश नहीं करती है, तब तक इसके रास्ते की रुकावटें दूर नहीं होंगी। इसकी झलक वेदांता के शेयर प्राइस में देखने को मिला है। इसने पिछले पाँच साल में तीन दशमलव छह फीसदी रिटर्न दिया है, जिसे बहुत कम कहा जाएगा। जब तक यह ग्रुप कर्ज की छाया से बाहर नहीं निकल जाता है, तब तक वेदांता में निवेश का फायदा मिलने की उम्मीद नहीं है।